दोस्तों, आज के वीडियो की शुरुआत हम Bond Yields के चार्ट से करेंगे। इंडिया में अभी लगभग सबको पता चल गया होगा कि गोल्ड और सिल्वर के अंदर जो एक गिरावट आ रही है उसका मुख्य कारण Bond Yields है। और आप देख सकते हो अगस्त 2020 के बाद से Bond Yields के अंदर कितनी बड़ी तेज़ी बनी है। ये तेज़ी के अंदर Bond Yields ने एक महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस को भी तोड़ा है और अभी ये इसके ऊपर जाके बंद हुई है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो, जुलाई 2012, जुलाई 2016 और अगस्त 2019 Bond Yields के लिए सपोर्ट का काम कर रहे थे और उसी समय पे फरवरी 2020 में Bond Yields ने ये सपोर्ट को एक बड़ी कैंडल से तोड़ा और बहुत नीचे चला गया और अभी Bond Yields फिर से एक बार ये लेवल के ऊपर आ चुकी है। यानी कि जो सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस बन चुका था उसको Bond Yields ने तोड़ा है और उसके ऊपर जाके बंद हुआ है। यानी कि Bond Yields के अंदर एक बड़ा ब्रेकआउट आया है। तो चांसेस है कि Bond Yields यहाँ से थोड़ा और ऊपर जा सकती है। तो चलो पता करते हैं कि Bond Yields यहाँ से और कितना ऊपर जा सकती है। अक्टूबर 2018 से Bond Yields के अंदर गिरावट की शुरुआत हुई। अगस्त 2019 के अंदर ये गिरावट थमी और वहाँ से एक पुल बैक ऊपरी तरफ आया। जनवरी 2020 में फिर से ये गिरावट की शुरुआत हुई, यानी कि एक बड़ी गिरावट के बाद एक पुल बैक आया और एक फिर से बड़ी गिरावट आई। दोस्तों, हमने सर्कल से आपको दिखाया है कि ये पुल बैक कहाँ तक आया था। हमें लगता है कि Bond Yields यहाँ तक ऊपर आ सकती है। दोस्तों, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ तक वो ऊपर आए, लेकिन वो आ सकती है, ऐसा हम बता रहे हैं। हमने जो आपको सर्कल कर कर एरिया चार्ट के ऊपर दिखाया है, वहाँ तक पहुँचने के बाद Bond Yields के अंदर गिरावट की शुरुआत होनी चाहिए। दोस्तों, चांसेस है कि उससे पहले भी ये गिरावट शुरू हो सकती है, क्योंकि अगर हम Bond Yields का छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर चार्ट देखते हैं तो हमें पता चलता है कि Bond Yields के चार घंटे के चार्ट पर निगेटिव डाइवर्जेंस बनना शुरू हो चुका है। आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो कि Bond Yields ने 5 मार्च 2021 के बाद से तीन बार नया हाई लगाया है, लेकिन उसी समय चार घंटे के चार्ट पर एमएसीडी इंडिकेटर ने लोअर हाई लगाया है, यानी कि चार घंटे के चार्ट पर निगेटिव डाइवर्जेंस बन रहा है। उसी तरह से अगर हम Bond Yields का डेली चार्ट देखते हैं तो आप क्लियरली देख पाओगे कि मार्च के महीने से Bond Yields तो ऊपर जा रही है, लेकिन एमएसीडी इंडिकेटर फ्लैट हो चुका है और एमएसीडी इंडिकेटर ने सिग्नल लाइन से ब्रेकडाउन भी दिया है। Bond Yields के चार घंटे के चार्ट पर और एक दिन के चार्ट पर जो ये निगेटिव डाइवर्जेंस बना है वो क्लियर संकेत दे रहा है कि Bond Yields जल्दी ही टॉप आउट होने वाली है और जैसे ही Bond Yields में टॉप लगेगा वहाँ से वो नीचे आना शुरू करेंगी। चलो अब डॉलर इंडेक्स का चार्ट देखते हैं।
अभी जो आप वीडियो में देख रहे हो वो डॉलर इंडेक्स का एक दिन का चार्ट है और आप देख सकते हो कि डॉलर एक बड़े राइजिंग चैनल के अंदर ऊपर आ रहा है। अगर हम ये राइजिंग चैनल के अंदर डॉलर इंडेक्स की मूवमेंट को देखते हैं तो हमें पता चलता है कि डॉलर इंडेक्स एम पैटर्न के अंदर काम कर रहा है और अभी ये रेजिस्टेंस के पास पहुंच चुका है और यहाँ से 91 डॉलर तक डॉलर इंडेक्स में एक गिरावट आ सकती है। डॉलर इंडेक्स के अंदर गिरावट आने का दूसरा मुख्य कारण हमें ये लगता है कि 28 मई 2020 को 200 दिनों के सिंपल और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का डॉलर इंडेक्स ने ब्रेकडाउन दिया था और 28 मई 2020 के बाद पहली बार डॉलर इंडेक्स उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल और सिंपल मूविंग एवरेज के पास वापस आ चुका है। तो पहली बार में ही ये इसे तोड़ेगा ऐसा हमें नहीं लगता। तो दोस्तों, जैसे कि हमने देखा, Bond Yields और डॉलर इंडेक्स यहाँ से कमज़ोरी का संकेत दे रहे हैं। तो अगर ये दोनों के अंदर कमज़ोरी आती है तो गोल्ड और सिल्वर यहाँ से ऊपर जाने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। तो चलो अब गोल्ड और सिल्वर का चार्ट देखते हैं और पता करते हैं कि ये कितने ऊपर जा सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। दोस्तों, अभी जो आप वीडियो में देख रहे हो वो गोल्ड का और Bond Yields का डेली का चार्ट है। आप देख सकते हो गोल्ड और Bond Yields दोनों ऊपर जा रहे हैं। अभी जो आप वीडियो में देख रहे हो वो गोल्ड का और डॉलर इंडेक्स का डेली चार्ट है। आप देख सकते हो गोल्ड और डॉलर इंडेक्स दोनों ऊपर जा रहे हैं। दोस्तों, ये ज़्यादा समय नहीं चलेगा क्योंकि डॉलर इंडेक्स का और गोल्ड का नेगेटिव कोरिलेशन है। उसी तरह से Bond Yields का और गोल्ड का भी नेगेटिव कोरिलेशन है। जैसे कि हमने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया कि डॉलर इंडेक्स अभी रेजिस्टेंस के पास आ चुका है और Bond Yields के चार घंटे के चार्ट पर और एक दिन के चार्ट पर नेगेटिव डाइवर्जेंस बना है, तो पूरे पूरे चांसेस है कि यहाँ से Bond Yields और डॉलर इंडेक्स नीचे जाएगा और गोल्ड ऊपर जाएगा। जैसे कि अभी आप वीडियो में देख सकते हो, पिछले कुछ दिनों से गोल्ड कंसोलिडेट हो रहा है। अगले हफ्ते गोल्ड इससे ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दे सकता है। अगर अगले हफ्ते इससे ब्रेकडाउन आता है तो हमें लगता है गोल्ड उसके पुराने रिसेंट लो के पास वापस जाएगा और वहाँ से गोल्ड के अंदर एक बड़ा उछाल आएगा। दोस्तों, हमें लगता है Bond Yields और डॉलर इंडेक्स अभी कमज़ोरी के संकेत दे रहे हैं, तो ये गोल्ड के लिए पॉजिटिव है। और गोल्ड अगर उसके पुराने रिसेंट लो के पास जाता है तो वहाँ से उसके अंदर एक बहुत ही अच्छा बॉटम बन के बाउंस आ सकता है। अगले हफ्ते हमें ध्यान रखना है एक हज़ार सात सौ।
डॉलर के लेवल पर। अगर गोल्ड इसे तोड़ता है और क्लोजिंग बेसिस के ऊपर इसके ऊपर बंद होना शुरू करता है तो गोल्ड के अंदर तेज़ी की शुरुआत हो सकती है। इंडिया के अंदर दोस्तों चौवालीस हज़ार नौ सौ साठ का एरिया बहुत ही महत्वपूर्ण है। पिछले वीडियो में हमने आपको क्लियरली बताया था कि चौवालीस हज़ार नौ सौ साठ के ऊपर बंद होने पर ही गोल्ड के अंदर नई तेज़ी बनेगी। आप देख सकते हो पिछले कई दिनों से गोल्ड ये लेवल के ऊपर बंद नहीं हो पाया है। चलो अब सिल्वर के बारे में पता करते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो, हमने आपको पिछले वीडियो के अंदर जो रेजिस्टेंस एरिया सिल्वर के लिए बताया था, आप देख सकते हो पिछले कई दिनों तक सिल्वर उसे नहीं तोड़ पाया और उसके बाद सिल्वर के अंदर एक गिरावट आई। सिल्वर के डेली चार्ट के ऊपर अभी एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है। ये पैटर्न का टारगेट आ रहा है पाँच पॉइंट तीस डॉलर का। अगर सिल्वर इसे तोड़ता है तो सिल्वर उन्नीस डॉलर तक नीचे आ सकता है, यानी कि सिल्वर ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न के ब्रेकडाउन के बाद उसके कोरोना के लेवल तक वापस आ सकता है। इंडिया के अंदर भी आप क्लियरली देख सकते हो सिल्वर के डेली चार्ट के ऊपर एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है। अगर सिल्वर ये पैटर्न से ब्रेकडाउन देता है तो इंडिया के अंदर सिल्वर बावन हज़ार पाँच सौ तक नीचे आ सकता है। सिल्वर को अगर ये पैटर्न को फेल करना है तो इंटरनेशनल मार्केट में सिल्वर को 26.30 डॉलर और इंडिया के अंदर सड़सठ हज़ार सात सौ के ऊपर बंद होना पड़ेगा। सिल्वर के लिए पॉजिटिव बात यह है कि Bond Yields और डॉलर इंडेक्स कमजोरी का संकेत दे रहे हैं। उसी तरह से सिल्वर के चार घंटे के चार्ट पर एक पॉजिटिव डाइवर्जेंस बना है। अगर आप इंडिया के अंदर सिल्वर का चार घंटे का चार्ट देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि सिल्वर की कीमतें लोअर लो बना रही है, उससे उल्टा एमएसीडी इंडिकेटर हायर लो बना रहा है, यानी कि सिल्वर के चार घंटे के चार्ट पर एक पॉजिटिव डाइवर्जेंस बना है। इंटरनेशनल मार्केट में भी दोस्तों ये पॉजिटिव डाइवर्जेंस को आप क्लियरली देख सकते हो। तो दोस्तों सिल्वर के लिए ये बहुत ही पॉजिटिव बात है। तो दोस्तों ये वीडियो का सारांश ये है कि डॉलर इंडेक्स और Bond Yields के अंदर कमज़ोरी के संकेत आ रहे हैं। तो अगले हफ्ते से अगर Bond Yields और डॉलर इंडेक्स के अंदर गिरावट आती है तो गोल्ड के अंदर एक तेज़ी बन सकती है, और गोल्ड के अंदर अगर तेज़ी बनेगी तो सिल्वर के अंदर ऑटोमेटिकली तेज़ी बनेगी, क्योंकि गोल्ड और सिल्वर एक साथ चलते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.